नमस्कार दोस्तों, FII का पैसा इंडिया में आना शुरू होने वाला है और इसके पीछे के कुछ मेजर रीजंस हैं जो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। और इसी के साथ साथ अगर आप एक इंडियन इन्वेस्टर हो, एक इंडियन रिटेल इन्वेस्टर हो, तो आपके लिए नेक्स्ट 10 इयर्स 20 इयर्स कितने ज्यादा बेनिफिशियल्स हो सकते हैं, ये भी हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। और अगले 10-20 साल में आप इतना पैसा शायद छाप सकते हो जितने लास्ट 10 से 20 इयर्स के अंदर नहीं छापे हैं लोगों ने। सबसे पहला डेटा जो मैंने मार्सेलस की वेबसाइट से पुल करा है कि भाई लास्ट 10 साल के अंदर, 20 साल के अंदर, 30 साल के अंदर कौन सी मार्केट ने कितने अच्छे रिटर्न दिए हैं, बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट कौन सी रही है। सो अगर आप देखोगे यहाँ पे लास्ट 30 साल, 20 साल और 10 साल का डेटा देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो पहली रैंक पे आ रही है वो आ रही है यूएस और सेकंड रैंक के अंदर आ रहा है इंडिया। अगर आप 30 साल की बात करोगे तो भाई 30 साल के अंदर तो यूएस ने ताबड़तोड़ तरीके से ग्रोथ करी है, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन लास्ट 20 इयर्स जिससे हमारी निफ्टी 50 का इजाद हुआ था, एग्जैक्टली हमारे पास लास्ट 20 साल का ही डेटा है निफ्टी 50 के बेसिस के ऊपर। सो आप देख सकते हो यहाँ पे जो यूएस है, क्योंकि वो एक ग्रोन इकोनॉमी बन चुकी थी तो इसकी ग्रोथ कम हो गई है। वहीं पे जो इंडिया है उसने 13.1% से ग्रो करा है लास्ट 20 साल के अंदर। वहीं पे अगर आप लास्ट 10 साल के रिटर्न्स को देखोगे तो 10 साल के अंदर जो यूएस है उसने 12% से ग्रो करा है। इंडिया की जो मार्केट है जो कि है निफ्टी 50, उसने लास्ट 10 साल के अंदर 10.1% से ग्रो करा है। वहीं पे नंबर 1 पे आपको यूएस देखने को मिल रहा है और सेकंड नंबर पे आपको दिख रहा है ताइवान। ताइवान के अंदर पूरी पूरी मार्केट बेसिकली काम नहीं करती। टीएमसी एक कंपनी है जो मेनली चिप्स बनाती है, वो पूरी पूरी ताइवान की मार्केट को होल्ड करती है। तो आप ये मान लो यहाँ पे 50 कंपनी का कंपैरिजन सिर्फ और सिर्फ एक दो कंपनी से हो रहा है जो कि ताइवान है। तो आप ये समझ लो लास्ट 10 साल की भी बात करोगे तो वहां पे इंडिया जो है नंबर थर्ड पे आती है, US, Taiwan and then India. तो अगर आप एक FII हो, मतलब फॉरेन इंस्टीट्यूशन हो जिसके पास एक्चुअली काफी सारा पैसा पड़ा है, वो कहाँ पे इन्वेस्ट करेगा, हम थोड़ा लॉजिकल बात करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आप ये समझो कि एक है इमर्जिंग मार्केट, मतलब जो ग्रो कर रही है, और एक है इमर्ज्ड मार्केट जो काफी ज्यादा तेजी से ग्रो कर चुकी है, जैसे यूएस हो गया। अब यूएस, यूरोप और यूके के अंदर मेनली ये लोग अपना पैसा रखते हैं, जो इनका मोटा पैसा होता है, जो इन्हें पैसा सेफ चाहिए होता है, वो जब भी इंटरेस्ट रेट हाई होते हैं तो इन सारी मार्केट में पैसे डालते हैं। लेकिन जैसे ही इंटरेस्ट रेट कट होते हैं, जो रिसेंट एनवायरनमेंट आपको दिख रहा है इस समय पे आप देखो जो FII का पैसा है जो हमेशा इमर्जिंग मार्केट से पुल हो रहा था लास्ट एक डेढ़ साल से, चाहे आप इंडियन मार्केट देखते, पाकिस्तान देखते, बांग्लादेश देखते, इंडोनेशिया देखते, इन सारी की सारी मार्केट से पैसा, पैसा पुल हो रहा था। आज की डेट के अंदर अगर आप पाकिस्तान की मार्केट देखोगे ऑल टाइम हाई है, Indonesian market all time high के आसपास दिख रही है आपको, और वहीं पे जो इंडियन मार्केट है ये भी ऑल टाइम हाई है। तो इसी वजह से आप देखो लास्ट एक से दो हफ्ते से एक ट्रेंड चेंज होता हुआ दिखा है, जो FII का पैसा है वो इंडियन मार्केट में आना शुरू हुआ है। तो अगर आप एक बहुत बड़े इन्वेस्टर हो जिसका करोड़ों बिलियंस ऑफ डॉलर्स हैं, तो आप कौन सी मार्केट में सबसे ज्यादा पैसा डालना चाहोगे? क्या आप चाहोगे बांग्लादेश में पैसा डालना या पाकिस्तान में पैसा डालना? नहीं, आप चाहोगे इंडिया जैसी कंट्री में पैसा डालना जहां पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी आपको दिख रही है, ऐसी कोई बहुत ज्यादा मेजर जंग नहीं चल रही है, इसी के साथ साथ अगर आप देखोगे तो हमारी सरकार लास्ट पांच साल, दस साल, पंद्रह साल से भी ऑलमोस्ट सेम पे है। तो इस वजह से जो स्टेबिलिटी है कि ओवरनाइट कोई पॉलिसी चेंज हो जाएगी, ये चीज भी आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो इसी वजह से जो FII है वो इंडिया के अंदर काफी ज्यादा पैसा डालेगा। और अगर FII India में पैसा डालना शुरू करता है तो large cap, mid cap, small cap सब चलेंगे। लेकिन उसके बाद आपको ये समझना है कि रिस्क एडजस्टेड रिटर्न कहाँ पे ज्यादा अच्छे बनने वाले हैं। तो अगर आप एक रिटेल इन्वेस्टर हो तो मेरा मानना यह है कि नेक्स्ट टेन इयर्स इंडिया के होने वाले हैं और नेक्स्ट टेन इयर्स के अंदर आप शायद इतना पैसा छाप लो जितना आपने लास्ट दस साल के अंदर नहीं छापा है, बिकॉज इंडिया का टाइम आने वाला है, इंडिया काफी तेजी से ग्रो करने वाला है। अब एक मेजर क्वेश्चन आएगा कि भाई क्या मैं रैंडमली कहीं पर भी पैसा डाल दूं, मेरे पैसे बन जाएंगे? देखो, इन्वेस्ट करना एक तरीके का आर्ट है। आर्ट का मतलब ये है कि अगर आप sensible way of investing follow करते हो, देखो हर जगह SIP करना और हर जगह करना कि भाई मैं किसी भी वैल्यूएशन पे पैसा डाल दूं मेरा पैसा बन जाएगा, मैं एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूं, ये एक सही स्ट्रेटेजी नहीं होती, बिकॉज हर एक इंडिविजुअल का पर्सपेक्टिव इंडिविजुअल लेवल पर डिफरेंट हो सकता है। इसका एक बेसिक एग्जांपल देता हूं मैं आपको। HDFC defence fund के बारे में लोगों ने ना जाने कितनी वीडियोस बनाई कि भाई एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। लोगों ने सोचा कि वो एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, उन्होंने इन्वेस्ट किया, लेकिन जब ये डिफेंस फंड गिरना शुरू हुआ तो काफी सारे कमेंट आए कि भाई अब क्या करें, और काफी सारे लोगों ने रिडीम किया। ये एक बेसिक नेचर है और इसमें कुछ गलत नहीं है। लेकिन अगर आप सिर्फ और सिर्फ मोटिवेट हो जाते हो कि यार मेरे को पैसा डालना है क्योंकि मैं एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूं और आपने कभी डाउन साइकिल नहीं देखी, तो आप प्लीज ओवर कॉन्फिडेंट मत होना, किसी के बहकावे में आने की जरूरत नहीं है। खुद को एनालाइज करो, उसके बेसिस पे इन्वेस्ट करो। अगर आपने दो तीन डाउन साइकिल देखी है और उसके बाद आप कहते हो कि भाई मैं पूरा पैसा किसी सेक्टर में डालना चाहूंगा, पूरा पूरा पैसा मैं किसी इंडाइसेस में डालना चाहूंगा, स्मॉल कैप में डालना चाहूंगा, तो आप डाल सकते हो। अब ये बात होगी FII की और ये बात हो गई रिटेल इन्वेस्टर की। अब थोड़ी सी बात करते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग की कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के प्रो क्या होते हैं, कॉन्स क्या होते हैं। अगर आप इस वाले डेटा के साथ भी जाते हो कि FII बहुत पैसा डालेगा, इंडियन मार्केट बहुत ज्यादा तेजी से ग्रो कर सकती है, लेकिन अगर आपकी इन्वेस्टिंग थीसिस गलत होती है सेक्टोरल इन्वेस्टिंग में, तो आप कैसे फंस सकते हो ये भी मैं दिखाता हूं आपको। सो मैंने खोला हुआ है SBI PSU fund, क्योंकि ये काफी पुराना फंड है तो वहां पास काफी ज्यादा डेटा है इसके अंदर, तो मैं HDFC defence इसलिए नहीं दिखा सकता आपको क्योंकि वहां पे जो NFO आया है वो रिसेंटली आया है। तो ये जो SBI PSU fund है इसके बारे में काफी ज्यादा चर्चा हो रही है कि भाई PSU में पैसा बनता है, एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग बनती है, बहुत ज्यादा लोग ये कहते हैं। तो मैं इसके आपकी सच्चाई इसको तो इसकी सच्चाई मैं आपको थोड़ा सा दिखाना चाहूंगा। ये 2013 के अंदर बना था और 2013 से अगर मैं इसके ओवरऑल रिटर्न देख लूं, क्योंकि अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर भी हो, 2013 से लेकर के 2022 तक जो इसके रिटर्न बने हैं वो बने जो बने हैं 50.76% के आसपास, करीब करीब आप मान लो 10 साल के अंदर। तो अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो और किसी भी अननेसेसरी और उसी के साथ साथ अनप्रूवन सेगमेंट में डालोगे पैसा जहां पे एक्चुअली ग्रोथ नहीं है, जहां पे लोग बुलिश नहीं है, तो आपका पैसा नहीं बनेगा।
लॉन्ग टर्म Investing बेस्ट होती है, बिल्कुल बेस्ट होती है, लेकिन अगर आप गलत वैल्यूएशंस के ऊपर पैसा डालोगे तो भाई पांच पांच छह छह साल आपका पैसा नहीं बनता। सेम चीज मैं आपको स्मॉल कैप के अंदर भी दिखाना चाहूंगा। तो स्मॉल कैप को एनालाइज करने के लिए हमने खोला हुआ है स्मॉल कैप हंड्रेड, मैंने काफी बार दिखाया है। तो अगर आप देखोगे स्मॉल कैप हंड्रेड के अंदर अगर आपने 2017 में पैसा डाला होता तो 2017 से लेकर के 2020 तक तीन साल के अंदर कोई भी पैसा नहीं बना। क्यों? क्योंकि यहां पर आपने पैसा डाला, इसने ऑल टाइम हिट किया 2018 में, लेकिन बाजार गिरा और ये यहां तक आ गया, कोई भी पैसा नहीं बना। इसी के साथ साथ अगर आप देखोगे 2020 में तो मार्केट ऑलमोस्ट कोलैप्स हो गई थी। अगर आप इसी डेटा को आगे भी लेकर के जाते हो तो इसमें यहां पर ये देखो 2010 के अंदर किसी ने पैसा डाला होता ऑल टाइम हाई पे, तो 2010 से लेकर के यहां पर आप देखो 2016 इवन 2019 के आसपास कोई भी पैसा नहीं बना है। क्या इसके बीच में पैसे नहीं बने लोगों के? बिल्कुल पैसे बने हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को प्रॉफिट बुकिंग नहीं सिखाई जाती। अगर आप ऑल टाइम हाई पे इन्वेस्ट करते हो और यहां से यहां तक आपका पैसा बना, क्यों? क्योंकि जो मार्केट थी स्मॉल कैप की वो साढ़े चार हजार पे थी और साढ़े चार हजार पे 2010 में थी और 2018 में थी करीब करीब नौ हजार, मतलब डबल हो गई थी पांच छह साल के अंदर, तो करीब करीब डबल हो चुकी थी आठ साल के अंदर। लेकिन अगर आपने कोई भी प्रॉफिट बुक नहीं करा होता तो आपका पैसा बैक टू जीरो के आसपास बन गया होता। तो अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, लोग आपको ये कहते हैं कि यार एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो आप पैसा बना लोगे, डेफिनेटली आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो पैसा बना लोगे, लेकिन अगर आप वैल्यूएशंस को ध्यान में नहीं रखोगे तो पैसा नहीं बना पाओगे। और इसके बीच में ना जाने FII कितने बार आए होंगे और FII कितनी बार गए होंगे, राइट। तो एक मेजर चीज आपको जो ध्यान रखनी है अगले 10 साल 15 साल के लिए वो ये है कि भाई लॉन्ग टर्म Investing काम करती है, लेकिन अगर आप अच्छे वैल्यूएशंस के ऊपर चीजें खरीदोगे तो काम करेगी। अगर आप लास्ट 10 साल 15 साल का डेटा उठा करके देखते हो, चाहे स्मॉल कैप मिड कैप का, तो इन दोनों के अंदर जो consistent compounder रहा है वो रहा है मिड कैप कैटेगरी। और मिड कैप कैटेगरी के अंदर जो डिफरेंस आया है रिटर्न का वो आया है एक से दो परसेंट तीन परसेंट का मैक्सिमम, और उसी के साथ साथ जो रिस्क एडजस्टेड रिटर्न है वो मिड कैप के ज्यादा अच्छे हैं। तो अगर आप एक बहुत हाई रिस्क इन्वेस्टर हो तो डेफिनेटली आप जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्मॉल कैप को आपको ट्रैक करना पड़ेगा। इसी के साथ साथ वैल्यूएशंस भी आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो small cap, mid cap, large cap long term में पैसा बना देते हैं और ज्यादातर लोग आपको लॉन्ग टर्म Investing इसीलिए कहते हैं कि अगर उनकी चीजें थोड़ी सी भी खराब होती हैं कि उन्होंने कुछ बोला वो चीज नहीं चली तो बोलेंगे यार आपने लॉन्ग टर्म के लिए तो रखा था। ये याद रखना जो एसबीआई वाला mutual fund है वो भी किसी ने कभी किसी को सजेस्ट करा होगा और बोला होगा कि लॉन्ग टर्म में पैसा बन जाएगा, और SBI PSU mutual fund ने पैसा नहीं बनाया किसी का भी। सो लॉन्ग टर्म Investing अच्छी है, लेकिन अगर आप सेंसेबल वे में नहीं करोगे तो as a long term investor भी आप लॉस कर सकते हो। तो थोड़ी सेंसेबल Investing अच्छी है। नेक्स्ट 10 साल इंडिया के होने वाले हैं तो अच्छी Investing करो, दबा करके पैसा कमाओ, बट प्लीज किसी के बहकावे में मत आना, खुद को एनालाइज करो और आपको जो चीजें सूट करती हैं।
उसके हिसाब से ही इन्वेस्ट करना, क्योंकि आप किसी के कहने पे शायद स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्ट कर दो, लेकिन जब बाजार गिरेगा तो आपका खुद का पैसा नीचे जाना शुरू हो जाएगा। वो इंसान सिर्फ ये बोलेगा हाँ हाँ बन जाएगा, हाँ हाँ बन जाएगा, लेकिन जब पैसा गिरता है ना भाई, तो इंसान समझ नहीं पाता कि उसके साथ प्रॉब्लम क्या हो रही है और वो लॉस बुक करता है, जहां पे ऑलमोस्ट ना के बराबर है, क्योंकि mutual fund में लॉस होना ऑलमोस्ट ना के बराबर है। उसके बाद भी लोग लॉस इसीलिए बुक करते हैं बिकॉज या तो वो सही वैल्यूएशंस पे इन्वेस्ट नहीं करते, या जो इन्वेस्ट करते हैं उसका रिस्क नहीं समझते, और जब रिस्क दिखता है तो भाई वो लॉस में बेचते हैं। कमेंट सेक्शन जाकर के देखो मेरा, ना जाने कितने लोग बोल रहे हैं पीएसयू में जो पैसा डाला था, जो बनाया है वो लॉस हो चुका है, डिफेंस के अंदर हो चुका है। सो ये कुछ नया नहीं है, ये हमेशा होता है और ये आगे भी होता रहेगा। तो सेंसेबल वे ऑफ इन्वेस्टिंग मैं हमेशा प्रमोट करता हूँ। मेरे ख्याल से अगर आप करोगे तो आपका पैसा बनने से कोई नहीं रोक पाएगा अगले 10 से 20 साल के अंदर। वीडियो पसंद आई है, कुछ नया सीखने को मिला है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.